इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप दोस्तों iQOO Z6 Lite 5G के मोबाइल फ़ोन में हाइड किया हुआ ऐप को आप दोस्तों कैसे देख सकते हैं और दोस्तों हाइड किया हुआ ऐप दोस्तों कहां पर होता है उसे उसे आप दोस्तों कैसे ढूंढ सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको जाना है इसके लिए आपको जाना है iQOO Z6 Lite 5G mobile phone की सेटिंग में। सेटिंग में जाकर नीचे आना है। नीचे आने पर आपको यहाँ या आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का, इस पर करना है क्लिक। फिर आपको इसमें आना है नीचे और नीचे आपको यहाँ privacy and app privacy and app encryption का मिलेगा ऑप्शन, इस पर करना है क्लिक। अब दोस्तों ऐप को हाइड करते टाइम जो भी दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट किया था तो वो जो है प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पर आपको मांगा जाएगा, तो आपको देना होगा डाल, या जो भी प्राइवेसी पासवर्ड आपके फ़ोन में सेट है वो दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड आपको दोस्तों देना है डाल। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। अब आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा व्यू हिडन ऐप का, इस पर आपको करना है क्लिक। तो फिर आपके फ़ोन में जितना भी ऐप हाइड होगा वो वो, वो दोस्तों सारा ऐप जो यहाँ वो सारा ऐप यहाँ पर आ जाएगा और आप यहाँ से देख सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों एक एक दोस्तों और तरीके से आप जो है hide app को दोस्तों देख सकते हैं। देखिए दोस्तों प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन में आ जाना है और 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 दोस्तों देखिए जब आप यहाँ ऐप हाइडिंग में जाएंगे तो अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग इनेबल होगा व्यू हिडन ऐप का, ये सेटिंग अगर इस तरीके से ऑन होगा और ये भी privacy password verify privacy password ये ये भी सेटिंग अगर इस तरीके से ये, इस तरीके से ये दोनों सेटिंग ऑन होगा तो तो दोस्तों देखिए शॉर्टकट तरीके से भी आप अपना हाइड किया हुआ ऐप दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों शॉर्टकट तरीके से hide app को देखने के लिए आपको दोस्तों जो है अपने दोस्तों होम स्क्रीन पर आ जाना है और दोस्तों दो फिंगर को स्क्रीन पर टच करके ऊपर की ओर करना है स्वाइप। तो जब जब आप स्वाइप करेंगे उसके बाद यहाँ पर जो है दोस्तों दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड डालने के लिए कहा जाएगा। जैसे ही आप अपने जैसे ही आप अपने फ़ोन का प्राइवेसी पासवर्ड डाल देंगे तो देखिए सारा सारा hide app यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। सो दोस्तों आप जो है इस तरीके से हाइड किया हुआ ऐप आप अपने फ़ोन में देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।